वहीं दून विधानसबा छेत के जुमला और बन्याला गाव के ग्रामिन पिछले कई दिनों से सडक की खराब हालत के चलते काफी परेशान है भारी बरसात होने की वजह से कच्छी सडक पर कीचर जमा हो गया है और रास्ते में कुछ जगों पर लैंसलाइड होने से मार्ग भी अवरुद हो गया है जो सकारण ना तो सरकारी बस और ना ही कोई गाड़ी उनकी आरपार जा सकती है ग्रामिनों का कहना है कि स्कूल के बच्चों को भी स्कूल जानी में परिशानियों का सामना करना पढ़ रहा है ग्रामिनों ने सडक को जल से जल ठीक करने की गुहार लगाई है करने के लिए हैं को सबसे ज्यादा बस की ए बस रस्ता खराब होगर के 10-15 दिन होगे और यह लड़कियां पलेश्टर स्कूल में जाते हैं कि पेपर लगेंवे हैं और को बार्समें इनको कैसे इनको भीजे और कैसे इनको लिया है हमें बहुत ज्यादा दिक्कत है हमारी कहीं भी सुनाई नहीं हो रही ग्यारा सो नंबर भी कंपलेट कर ली तो भी यहां कोई नहीं आ रहे हैं जब से यह रोड सबाठ्टु में डाले गया है इसकी बैलियू खत्म होगी और दो साल से इस पर कोई भी बंदे नहीं आते काम कर करने के लिए हमारी हाँ जोड के आर्जा है कि इसको या तो डिविजन सौली में डाला जाए या इसको बद्दी सरकल में डाला जाए रोड की खस्ता हाल होने के कारण हम रात को ड्यूटी से बारा बज़े आते हैं छुट्टी करके हमारे को घर जाने में प्रोबलम होती है जहांसे तीन चैर किलो मेटर पाइदल जाना पड़ता है और जेagus के बंदे में अत्ते ही काम करने घरट किया वह कोई तो मैं कम से कम 10 किलोमेटर पैदली इस पॉइंट तक आ रहा हूं जहां के रोड की कंडिशन बहुत ज़्यादा खराब है और एक अपसे से तो बिल्कुल ज़्यादा खराब है तो हमारे को आने जाने में बहुत परिशानी हो रही है और स्कूल के बच्चों को भी बहुत करता हूं यहां से 12 किलोमेटर जाना पड़ता है और 12 किलोमेटर वापिस आना पड़ता है तो प्रसाशन के लिए बहुत से लोगों ने उनसे अनुरोद भी किया लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है पी डवली डवार्मेंट से बात हुई है जही साफ से भी लेकिन उनक कि उसको कसाली डिविजन में डाला जाए ताकि इसकी मुरम्मत बगैरा चलती रहे और लोगों को कोई भी तो फिलाइस बुलिट